स्वागत है दोस्तों आपका हमारे इस YouTube channel confusion 9.2.11 में। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे BPSC TRE phase 2 का जो एग्ज़ाम हुआ है उसमें class 9-10 social science और क्लास सिक्स टू एट का Social science का CUTOFF हम लोग देखेंगे इस वीडियो में। इससे पहले जो वीडियो अपलोड किया था उसमें आपका मैथ्स और मैथ साइंस और मैथमेटिक्स का आपका क्लास सिक्स टू एट और नाइन टेंथ का आपका उसमें CUTOFF बताया गया था। तो यहाँ पे हम Social science का बताएंगे क्लास सिक्स टू एट और नाइन टेंथ का CUTOFF. तो क्या भी EXPECTED CUTOFF जाने, जाएगा वो आप लोग इस वीडियो में देख लेंगे, ठीक है। और ये जो CUTOFF बनाया गया है नंबर ऑफ वैकेंसीज को लेकर के बनाया गया है और कितने स्टूडेंट के किस तरह से मार्क्स आए हैं वो एनालिसिस करने के बाद थोड़ा लेट हो गया है बनाने में, क्योंकि जानकारी जुटाने में कुछ समय लगा था। और आप लोग ध्यान देंगे कि जो CUTOFF पिछले साल की तुलना कर रहे हैं तो वो पूरी तरह से गलत है, क्योंकि इस बार जो है पिछले साल की तुलना में लगभग जो है आधी वैकेंसी आई है, ठीक है। हर सीट पे जस्ट सीट जो था वो हाफ कर दिया गया है। तो हाफ कर देने से, सीट की संख्या कम कर देने से क्या हो जाएगा कि CUTOFF जो है वो थोड़ा हाई जाने की संभावना है। तो चलिए यहाँ पे हम लोग एक एक करके देखते हैं। सबसे पहले हम लोग नाइन टेंथ का देख लेते हैं Social science का, उसके बाद हम लोग सिक्स टू एट देखेंगे। तो यहाँ पे नाइन टेंथ का हम लोग देखें तो नाइन टेंथ में सबसे पहले देखिए अनरिजर्व का यहाँ पे 82 या 83 के बीच में यहाँ पे जाने की संभावना है Social science में, ठीक है। आपका सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन चाहे कुछ भी हो, अगर कहा जा रहा है कि हिस्ट्री वाला का आसान हो गया, हिस्ट्री वाला कर रहा है, ज्योग्राफी वाला आसान था, तो आप लोग जो भी सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन लेंगे वो सभी का यहाँ पे समान रूप से यह CUTOFF जो है वो बताया गया है Social science का, ठीक है। अब आइए अनरिजर्व फीमेल का, तो अनरिजर्व फीमेल का जो है वो 74 नंबर यहाँ पे CUTOFF जाएगा नाइन टेंथ में Social science में। उसके बाद आइए यहाँ पे ई डब्ल्यू एस का, ई डब्ल्यू एस का जो है वो 81 CUTOFF जाने की संभावना है। और ई डब्ल्यू एस फीमेल की बात करें तो यहाँ पे ई डब्ल्यू एस फीमेल की जो है वो 69 नंबर CUTOFF यहाँ पे रहेगी। अब आइए ई बी सी का, तो ई बी सी का जो है यहाँ पे CUTOFF जो है वो 76 जाएगा। और ई बी सी अगर फीमेल की बात करें तो ई बी सी फीमेल का यहाँ पे CUTOFF 66 जाएगा। नेक्स्ट आइए बी सी का, तो बी सी का जो CUTOFF है वो 80 के अराउंड रहने की संभावना है नाइन टेंथ में Social science में। और बीसी फीमेल का जो है वो 69 नंबर रहेगा। अब आइए एससी का, एससी का यहाँ पे 68 नंबर रहने की संभावना है और एससी फीमेल का जो है वो 52। वहीं पे अगर एसटी की बात करें तो एसटी का जो है 60 और एसटी फीमेल का अगर बात करें तो 50 नंबर के अराउंड यहाँ पे CUTOFF रहने की संभावना है। तो अब आइए क्लास सिक्स टू एट में, क्लास सिक्स टू एट में जिन्होंने दिया होगा एग्जाम, ठीक है। सबसे पहले तो यहाँ पे सीटेट पेपर टू ही निकालना टफ था और बिहार में चूंकि कैटेगरी में बहुत कम लोग जो हैं वो पास किए हैं सीटेट पेपर टू, तो कैटेगरी का जो है CUTOFF वो कम जाएगा, लेकिन जो अनरिजर्व का है उसमें CUTOFF हाई ही जाने की पूरी उम्मीद है। तो चलिए अब यहाँ पे class six to eight social science का CUTOFF हम लोग देख लेते हैं।
तो अनरिजर्व का यहाँ पे 86 नंबर CUTOFF जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आप क्योंकि हिस्ट्री वाला जो चूज किए होंगे उनको थोड़ा सा फ़ायदा हो गया होगा, थोड़ा सा हिस्ट्री का जो था आसान था, ठीक है। तो हिस्ट्री वगैरह, हिस्ट्री और पॉलिटिकल साइंस जो रखे होंगे उनका थोड़ा सा आसान यहाँ पे बन जाएगा। तो यहाँ पे 86 जो है अनरिजर्व का रहेगा CUTOFF, और अनरिजर्व फीमेल का अगर बात करें तो 75 रहेगा। और बीसी का अगर बात करें तो यहाँ पे बीसी का 82 नंबर CUTOFF जाने की संभावना है पूरी तरह से। और बीसी फीमेल का जो CUTOFF है वो 71 रहेगा। और ईबीसी का जो CUTOFF है वो 78 रहने की संभावना है यहाँ पे। और ईबीसी फीमेल जो है वो 69 नंबर रहेगी CUTOFF. और एससी का जो है 68 नंबर और शेड्यूल कास्ट फीमेल का जो है वो 54 नंबर रहने की संभावना है। ईडब्ल्यूएस का बात करें तो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन का जो CUTOFF रहेगा वो 83 रहेगा और इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन फीमेल का जो है वो यहाँ पे 72 नंबर रहने की पूरी तरह से संभावना है यहाँ पे। और शेड्यूल ट्राइब का जो है एसटी का जो है 63 नंबर रहेगा और एसटी शेड्यूल ट्राइब फीमेल का जो है यहाँ पे 51 नंबर रहने की पूरी संभावना यहाँ पे CUTOFF है। तो यहाँ पे जो आ, मैं चूँकि इन्हीं दोनों सब्जेक्ट से मैथ्स और Social science से ही ज़्यादा स्टूडेंट से बात किया हूँ और इस वजह से मैं इतना ही CUTOFF बता पाऊँगा आपका Social science का और मैथ्स का मैंने अपलोड कर चुका हूँ। इससे आगे ना इंग्लिश ना हिंदी उसका मेरे पास जानकारी नहीं है और ना ही मैंने उसका एनालिसिस किया है, तो उसका मैं CUTOFF नहीं बता पाऊँगा। अतः जो हिंदी और अदर लैंग्वेज के जो हैं वो फ़िलहाल कमेंट ना करें क्योंकि उनका CUTOFF बताने के पास मेरे पास डाटा नहीं है। यहाँ पे जो था मैंने जितनी जानकारी इकट्ठा की इसमें Social science का 9-10 और 6 टू 8 का मैंने CUTOFF बताया। इससे पहले जो वीडियो अपलोड किया था उसमें मैथ्स और साइंस का जो था आ, वो मैंने CUTOFF बताया था। तो आप लोग इसके पहले भी वीडियो देख लेंगे, उसका भी लिंक मैं इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ से भी आप लोग डायरेक्ट देख सकते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आप लोग का बहुत बहुत शुक्रिया। आपका दिन मंगलमय हो। धन्यवाद।